Hey guys, welcome back on my another video दोस्तो आज जो मैं आपके लिए phone लिखाया हूँ वो है Redmi का हाली में launch किया हुआ Redmi Note 7 दोस्तो यह MI का phone नहीं है यह Redmi का phone है Redmi का first phone है तो चलो बात करते हैं इस phone की जैसे कि आपको box नजर आ रहा है white color का box दिया गया है दोस्तो काफी सुन्दर box है और सामने लिखा हुआ है Redmi Note 7 उपर आपको नजर आ रहा है 18 का logo यह दोस्तो इसने अपना logo नया logo डिजाइन किया 18 चलो और कुछ detail इसकी और मैं बता देता हूँ जैसे इसकी first thing आपको इसमे 48 megapixel का camera मिलता है दोस्तो और आपको इसके साथ fast processor मिलता है 660 का और आपको एक long battery मिलती है 4000 mh की और variant आपको इसकी 64 GB का variant है वहीं जैसे की phone को open किया तो आपको एक box नजर आ रहा है box के अंदर एक white color का soft case है और कुछ users manual दी हुई है चलो phone के बात करते हैं एक phone भी आपको जैसे देख रहे है blue color का एक phone है दोस्तो और twin shade में एक phone है और कुछ चीज़े देखते हैं इसके साथ और तो इसका charger भी है और earphones नहीं दी गई और एक fast charger है दोस्तो 4 watt का charger है आपको इसके साथ मिल जाता है वहीं अगर बात करें दोस्तो USB गी तो इसमें आपको USB जो एक का long USB cable मिल रही है जो की USB type C है दोस्तो जिससे कि आप अपना data बहुत चल्दी से जल्दी transfer कर पाएंगे another device में चलो दोस्तो आप phone को boot करते हैं और इसके कुछ इसमें पीछे glass मिल जाता है दोस्तो और कोई polycarbonate glass नहीं है को glass नजर आ रहा है तो थोड़ा बचागे रखना इस phone को दोस्तो गिरने से और आपको एक dual camera मिल जाता है with LED flash और उपर की बात करें तो आपको 3.5 mm का jack मिल जाता है पर jack किस काम का अगर आप नजर आ रहा है जैसे कि मैं आपको पहले भी पता चुका हूँ कि यह MI का phone नहीं है Redmi का first phone है जो कि Redmi ने अपना खुदी phone बनाया है चलो phone की जासा बूट हो चुका है तो display आपको नजर आ रही होगी noise display के साथ आपको 6.3 inches की full HD display मिलती है और जिसका scroll ratio size जो है screen से chrome तक के बीच वो भी काफी कम है दोस्तो और जैसे कि आपको इसमें camera है और display की बात कर चुका हूँ तो camera में इसका open करकर दिखा देता हूँ तो दोस्तो इसमें 48 megapixel का एक अलग से ही option दिया हुआ है इस पाप click करकर से आपको 48 megapixel की photos क्लिक कर सकते हैं थोड़ा उनका size जो होगा वो थोड़ा जादा होगा दूसरे photos से तो चलो मैं से कुछ photos क्लिक करता हूँ वो आपको मैं दिखाता हूँ तो आप देखना कितना अच्छा response आता है इससे नहीं आता क्योंकि दोस्तों इसकी जो mid range जो price है उस price के हिसाब से आपको इसमें बहुत अच्छा phone नजर मेरे को आ रहा है बिल्कुल चलो यह कुछ photos थी जो मैंने shot की थी अपने Redmi Note 7 में तो जैसे ही मैं से zoom कर रहा हूँ तो दोस्तों बिल्कुल भी blur नहीं हो रहे हैं दोस्तों यह और आप भी देख सकते हैं कितने अच्छी जो फोटो आ रहे हैं बिल्कुल आप जो फारडिजिंग्स है वो मैं easily देख पा रहा हूँ चलो दोस्तों photos की बात हो चुकि आप बात करते हैं से कुछ अच्छी जो प्रोसेसर की तो प्रोसेसर आपको 660 का स्टैंप ट्रागन प्रोसेसर मिलता है और लेटेस्ट एंड्रोइड 9 भी मिल जाता इसी के साथ आपको मियू टाइन पर इसका लेटेस्ट वरसन है आपका और बैटरी आपको 4000 mh की लोंग लास्टिंग बैटरी मिल जाती है जिससे आपको game खेलने वक्त आपको call करते वक्त और आपको जल्दी से जल्दी चार्ज नहीं करना पड़ेगा तो दोस्तो ऐसे ही मैं आपको नहीं ने वीडियो के साथ आपको और भी वीडियोश लाता रहूँगा दोस्तों करें आपको वीडियो मेरे अच्छे लगी हो तो प्लीज दोस्तों इस चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और पहला आइकन को प्रेस करना ना भूल